धर्ण प्रवी सज्जनों तथा विशेश कर भारब बासियों से मेरी आग्रा है और आज संपोर्ण मानम समाज के लिए भी संपोर्ण मानम समाज के लिए भी राजेश यादव जी जी नमस्ते संपोर्ण मानम समाज के लिए आज यह मेरे द्वारा आपनों को एक सूजना है वो सूजना यह है कि आज का मेरा वक्तव का हीडिंग है सत्त की जय इसे कहते हैं जो आज चरितार्थ हुआ है कैसे चरितार्थ हुआ है आईए मैं थोड़ा सा आप लों के सामने इस कवर्ण अंगरता हूँ आप भारत बास्कियों ने जरूर देखा होगा हमारे भारत बर्ष में नियायरा से देखर के प्राया जगों पे यानि स्कूल, कॉलेज, मंदिर, गुर्दवारा और ठाने तक यही शब्द आपको लिखा हुआ मिलता है वो शब्द क्या है सत्य में वेजयते रिशीद आनन ने अपने सत्या प्रिकाश में भूमिका में लिखाया केवल सत्य में वेजयते ना निर्तम सत्य न पंथा वितवतो देवी या ना यह बग रिशीद आनन के है के विद्वानों सत्र से ही विद्वानों का रास्ता प्रश्रत होता है, तो मैं थोड़ा से विचार आज इसी पर ही आपनों के सामने रख रहा हूँ, और भारत की बुनियाद भी इसी सत्र पट्टी की हुई है, ये तो हमारे आलसी और प्रमादी लोगों ने ही इस सत्र को लिखवातो दिया, किन तु इस पर अमन नहीं किया, अपने आचरन में नहीं लाए, केवल कहने तक ही उसको सिमित रखा, मात्र इसी बात पर अगर आचरन करते होते हमारे राष्ट के संचारन करता, तो आज ये दुर्गती न हुई होती भारत की, और ना ये भारत टुकडा होता, ना चीन हमा हमारे जमीन को कबजा कर लेते, जो आज वो स्वयम कह रहे हैं, मकबूजा कश्मीर, मकबूजा कश्मीर के मानी, कश्मीर का वो कबजा किया हुआ इस्तान, अर्थात आज भी ये लोग ये कह रहे हैं, कि ये जमीन हमारी कबजा की हुई है, हमारे देश के संचरन करताओं के अदुरुदर्शिता के कारण ही हमारा जमी चाहे वो चीन के कबजे में आया हो चाहे वो पाकिस्तान के कबजे में आया हो माईो देजबासियो ये तो बहुत दूर की बात रही जिस बंगला देश को हम लोगों ने आजादी दिलवाई किस चीज़ से पाकिस्तानियों से पाकिस्तानी शाषकों से पाकिस्तानी अतचारों से पाकिस्तानियों के अतचारों से जिस बंगला देश को हम लोगों ने आजादी दिलवाई जिस भारत ने नमारूं कितने साइनिकों को गवा कर 93,000 साइनिकों को सेरिंडर करवाए थे गुटने टिक वाए थे पाकिस्तानियों के वही बंगला देश भी हमारा जमीन दवाया हुआ है तो तीन भी खावाला कांड अभी तक समाप भी नहीं हुआ इसका मूल कारण क्या है कि हमारे देश के वो लोग जो अपने को इस देश का मालिक बताते रहे किन्तु वो स्वयल सथ से विमुक थे और सथ से विमुक होकर अर्थाथ वो सथ को तिलाजरी दे कर ही हमारे देजबासियों के सामने भी बिस्थ का उजागर नहीं किया और सथ से अपने को दूर रखा ही था देजबासियों को भी सथ से दूर रखा जैसा दूर क्या रखा मैं प्रमान देता हूँ रगुपति रागवा राजा राम पतित पावन सीता राम इश्वर अल्ला तेरो नाम सब को सम्मती देवागवान उन अन्ना वालों ने आज तक ये नाल लगाया ही नहीं कि इश्वर अल्ला दो नाम एक है आज तक नहीं बोला लेकिन हमें ये गलत पाठ पढ़ाया गया और आज इसी का ये नतीजा है जिब भालत बासी जिस दोर से गुजर रहे हैं ये असत पाठ के पढ़ने से सत से विमुक होने से ये सारा तांडव हुआ है सारा कान हुआ है कल मैं लिखा भी और आज भी मैं आपनों को लिख करके दिया आज इसी सत के बल पर उन लोगों की हेकड़ी खतम हो गई उन लोगों की उनहीं लोगों की जो ये चिल्ला रहे थे जो ये बतला रहे थे क्या बतला रहे थे कि नहीं हो सकता ये नहीं हो सकता वो नहीं हो सकता ये नहीं कर सकते वो नहीं कर सकते ये हेकड़ी उनकी बंध हो गई भारत आज भी वही है जो भारत पहले था आज भी भारत वही है नेकिन तीन सो सत्तर नहीं है 35A नहीं है CAA है NRC है हमारे देश के संचरन करता होने अपने अदुर्दाशिता के कारण हमारे जमीन पर उन सम लोगों को कबजा करने दिया आज इसी सब के बल पर उन लोगों की हेंकड़ी खतम हो गई जो लोग इस देश के बारे में नमारूं क्या क्या कहते थे इन देश के निवासियों को किन किन लफजों में गाली देते थे और इसी देश में खड़ा होकर के पाकिस्तान जिल्दबाद का नारा लगाते थे कारण वो सत से भी मुखते अगर वो सत को जानते होते और सत को अमल करते होते, सत पर अमल करते होते, सत को आचरर में लाते होते, तो आज ये दुरदशा नभी होती। इसलिए मैंने बोला कि आज तो भारत वही है लेकिन 370 नहीं है। 35 ये नहीं है, सारे धंकी बाजों की बोलती बंडों गई। सारे धंकी देते रहे, जितने ही कश्मीरी नेता हैं, जो अलगावबादी नेता हो या पकड़ेवी नेता हो। यानि अभी मुल्ला उबर ने क्या बोला? जरूर आप लोगों ने भी सुना होगा। उसमें दुर दर्शन में सुन जा गया है। सत्त में परमात्मा का ही प्रिणा है भाई, सत्त उब्देश परमात्मा का है, सत्त का उब्देश परमात्मा का उब्देश है। सत पर आचरन करना पर्मात्मा ने अपने संतानों के लिए बोला है कि सत पर आचरन करो, अगर तुम सत के साथ जुड़ोगे नहीं, तो पर्मात्मा का पर्मात्मा की किपादश्टी, पर्मात्मा का कोई भी सायोग तुमारे साथ नहीं होता। इसने पुर्शार्ति बनने के लिए उब देज दिया है, रिशी कपिल ने, सांज दर्शन का पहला ही सुत्र यही है, त्रिवित दुखम अत्यांत्या लिपृति ही अत्यांत्या पुर्शार्ता, उन तीन दुखों से चुटकाला पाने का प्रयास करना, आध्दाप्निक, आधी देविक, यह जो आधी देविक दुखा है, वह जिसको हम करोना, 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 करोना चिला रहे हैं, यह आधी देविक दुख है, दूसरों के द्वारा दिया हुआ भी दुख है, इसको आधी बहुतिक आधी देविक दोनों कह सकते हैं, तो मैं नी बिदन करने दग हूँ कि आखिर ये किस लिए हुआ कि जो लोग अल्ला के नाम से हेंगडी बाजी करते थे आज वही लोग यही कहते थे पहरे कि हम आए एक अल्ला के सिवा किसी और से नहीं ड़ते यह मैं अकेला नहीं आप लोगों ने भी सुनी होगी जो यह कहते रहे कि एक अल्ला की सिवा हम किसी से नहीं ड़ते लेकिन उन अल्लावानों को यह पता होना चाहिए कि आज अल्ला ने भी हाथ खड़ा कर लिया हाथ मुचा कर लिया और यही हेकडी बाज जो अल्ला का दोहाई देते थे वो अल्ला भी हाथ मुचा करके क्या कह रहे हैं कि मक्का और मदीना में ना मक्का और मदीना ताला में अबद हो गया कहां कौन मक्का मदिना कि इबराहीम और इबराहीम पुत्र इसमाइल ने जिसे बनाया जिसको खाला कावा कहते है उस कावा में ताला लग गया केवल ताला ही नहीं लगा अपीदू मक्का वालों ने कहा हज करने के लिए भी मत आओ यहां के हेकड़ी बाजी सब क्या कहते थे यह वहीं जाकर के हाजरी लगाते थे अल्लाहुम लबईक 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 अल् मत आओ मत आओ आज संकून दुनिया वार ले देखा है देख लिया है कि एक खांदानी आलिम इसलाम का जानका जिनको अपने बाप दादाओं से इसलामी सिच्छा इसलामी तालीम मिली है जो अपने को डायरेक अल्ला का एजेंट बताते रहें जो अल्ला का एजेंट मानते रहें जिनोंने पुरान और हदीसों की पड़ाई की जो अब तरह कहीं कहते रहें कि अल्ला की सिवा आज हम किसी से डरते नहीं है और दुनिया भर के मुसल्मानों को गुला करके भी यही कहते रहे कि एक अल्ला की सिवा किसी और से डरना नहीं चाहिए अल्ला की सिवा अल्ला को छोड़कर किसी और से डरने की ज़रत नहीं है आज तो ये जो कुछ भी हो रहा है कि मुसल्मानों का एकत्री करम से लोग घबराते है इसलिए कोरोना आदी आदी नामों से हम मुसल्मानों को एकत्रित होने नहीं देना चाहते हैं यही कहते रहे और अल्ला को छोड़ कर किसी और से मट दरो इसलिए यह कहते कहते दिली पुलीस से डर गए एक खांदानी मौनाना मौनासाद मौलविसाद क्या उन्होंने दिल्ली पुलीस को अल्ला माना जिस दिल्ली पुलीस से डरे जो अब तक तो मुसल्मानों से यही कहते रहे कि ऐ मुसल्मानों अगर तुम्हें मरना है चाहे कोरोना से मरो चाहे करोना से मरो चाहे कैसे मरो लेकिन मरो तो मस्जीद में मरो क्योंके मज़्दी से बढ़ करके और कोई अलग जगाद नहीं है आज वो मौलाना क्यों भागे पिर रहे हैं किन से डर गए क्या दिल्ली पुलीस को अल्ला समझ लिया है उने जब अल्ला को छोड़कर अल्ला के सिवा किसी और से डरने की बात जो करने वारे रहे जो कहते रहे दुनिया भर के मुसल्मानों से कि एक अल्ला को छोड़कर किसी और से न डरो आज उनी मुसल्मानों को छोड़कर कि ये फरार दिल्ली पुलीस को अल्ला मान दिया या दिल्ली पुलीस को अल्ला मान दिया आज दुनिया पूछ रही है, मौलाना साथ सहाब, आप ही हमें यही कहते रहे, कि एक अल्ला को छोड़ कर किसी और से डनना नहीं चाहिए, अब आप कहा है जनाब, ये तो बताईए कि जनाब कहा है आप, क्या दिल्ली पुलीस ही आज अल्ला बन करके आपको नजर आने लगे इसका जवाब तो मौलाना साथ के पास और संपूर्ण इसलाम जगत के पास नहीं है, मेरी खुड़ी चुनों की है, आओ, किसको आना है, आए तो इंग्लेंड से, जर्मनी से दिरंतर मेरे पास फोन आ रहा है, फोन आ रहा है किनका जानते हैं, इन्हीं अल्ला वारों का, ज जो अल्ला के सवा किसी और से ड़ते, नहीं, जो अल्ला के सवा किसी और से ड़तने के लिए दुनिया वारों को मना करते रहे, वहीं फोन करके, आज मुझे खुशामर कर रहा है कि पंटी जी, माफ कर दो, पंटी जी, छमा करो, हम अल्ला वारों की ये दुर्गती क्यों कर तो भाई, मैं अल्लावालों की दुर्गती क्यों और केशे करता हुआ? ये तो अल्लावालों नहीं अपने दुर्गती की हुई है। इसलिए तो मैं पूछा कि आज इसका जवाब क्या है? मौलाना साथ और इसलाम जगत के आलिम हमें बताएं। इसके जवाब के लिए प्रतिक्षा में पंडित मेंदर पाल आरियर इस जवाब के इंतजार में हैं। कि जो दम भर रहे थे आप, जो ये कह रहे थे कि हमें किसी से डरना नहीं है, अल्ला को छोड़कर किसी और से डरना नहीं चाहिए। आज ये कहते कहते कहां फरार हो गए, लेकिन कितना बड़ बेई मानी इन्होंने किया हैं देखिएगा। कि भारत नहीं नहीं संपौन विश्यों के आनन में लोग थर-थर कांप रहे हैं। कई देशों के रास्त धक्ष भी इस बीमारी से ग्रसित हो गए हैं। थर-थर कांप रहे हैं लोग इस बीमारी से कैसा चुटकारा पाया जाए। संपौन दुनिया वासी आज भारत की तरफ नजर लगाए बैटे हैं। क्योंकि भारत में सबसे ज़्यादा कम नुक्सान हुआ है लोगों के जानोगा। और भारत के संचालन करता। मानिये लेरेंद्र भाई मोधी जिनका नाम है जो प्रदान मंती है। उन्होंने ऐसा नुस्खा बताया भारत बास्यों को। अगर उस नुस्खे को अपने जीवन में उतारो तो इससे दूर हो सकते हो। भारत को भी छुटकारा मिल सकता है। यह जो लोग दम भर रहे हैं इस्लाम के नाम से अल्ला के नाम से आदिया ली कुरान के नाम से यह सब जूटा सावित हो रहा है। कि ये कपोल कर्पित बातें मालूम पड़ते हैं, ये कपोल कर्पित बातें हो रही हैं, उससे कोई बचने वाला नहीं है, अब ये लोग कर क्या रहे हैं, ये लोग तो वहां तक उतराएं, जो इनके सेवा में, जो इनको बचाने के लिए, जो इनके मौत के गाल से निकालने क फिर्वय का खुनाा के देंक इना लोगं refuse की आइने को को ओअरतु हो नलुघ करके सामने का लाइव है इन नंगों को आज मैं उपर वो बुलाकर तबी तो वो पुलीस पर धूक रहे हैं, पुलीस पर डंडा बजाने बाले कान लोग हैं, ये नर्स पर, राक्टर पर, सेवा कर्वियों पर थूकने माले कान लोग हैं, यही इस्लामिक सिक्छा है, और कल मोड़े अंसार रादा को मैं सुनगा, तदम भर रा था जबकि वो कुछ भी नहीं जानता है और जो तब्लीगी जमात के और से जो जाया हो तो बै कहला है कि मैं वकीर हूँ मैं इसलामी बिद्वानी हूँ और वो कल्मा पढ़ रहा है दरूद पढ़ रहा है दरूद सुनकर के वो अंसार रिज़ा चुप हो गया ये न्यूज नेशन में दिखाया है अचुप हो गया बोलने पार है और जो उसके सच एंकर था ना वो बार बार टोका इंकर लेकि नहीं बोल पाया मैं पूछता हूँ आज सब पूल इसलाम जगत से मैं पूछता हूँ आज सब पूल इसलाम के मानने वाले लोगों से क्या तुम अल्ला से नहीं डरते हो अल्ला के स्वा किसी और से डरते हैं नहीं हो यही कह रहते ना आज क्यूं डर गए कहां भागे फिर रहे क्या मौला नशाद को यह नहीं चाहिए था कि जब मरकज से नीचे उतरे तो बाहर नजा करके पुलीस इस्टेशन में जाते इसे ही चोपो जाब मिलते हमें वहाँ पहुचाईए या मैं वही हूँ या आदी-आदी अपनी बात कह सकते थे आप वो वीडियो चला करके बोल रहे हैं क्यों? सामने आने में नानी मर रही है सामने क्यों नहीं आ सकते? जब अल्ला के सिवार किसी और से डरते नहीं हो तो क्या दिली पुलीस को ही अल्ला मान लिया है? संपुन इस्लाम जगर से मेरा सवाल है और विशेश करते आसदु दिन ओवैसी बे ये सवाल है कहां भागा बिर रहा है तु भाई? बुलाना आपने भाई दोनों भाई आकर के जवाब तो दे कम से कम जो इस्लाम के मानने वारे लोग जो कर रहे हैं हॉस्पिटल में यह तरततर इनके सेवा में जो लोग लगे हुए है चाहे वो सेवा कर भी हो या पुलिस कर भी हो प्रशासन हो उनके साथ जो बतत्मीजी कर रहे है टाही इस्लामिक सिच्चा निया अंसार रिजा दम बार रहा था कहा है पुरान में भी क्या जाने गा खुरान में अल्दा ने साफ जक्र फिके फर्माया है ला यत्थिल्मुमिनून काफिरीन keंव्या मिन दूनिन लुखुम एलनाहिल मसीर एक ज़गा ली कई जगा कुरान में आया है सुरह अडिम्रान आयत नंबर 28 देखिए सुरह अनिसा आयत नंबर 114 देखिए और सुरह माइदा लेखिए सुरह मुजादला लेखिए ये अल्ला का उब्देश है अल्ला ने क्या बोला मुसल्मान मुसल्मानों को छोड़ कर काफिरों को दोस्त न बनाओ दिल से और जुबान से अगर तुम दोस्ती रखते इन काफिरों से तो मैं अल्ला ताला तुम से दोस्ती नहीं रखता यही कारण है यही पुरानी आयात है जिस आयात के कारण आजिए मुसनमान उन डाक्टरों पर थूक रहे हैं, नष्ट पर थूक रहे हैं, पुलिस फारों पर ग्रुंड़ा बजा रहा है, अगर को रुन कुरान को जानता हैं, मुला नसाओद आओ, और बेस्वाद आओ, जिसको आना हो आओ सामने आओ, कुरान में नहो मैं जिम्मत आदू ये बाते अगर कुरान में नहो मैं जिम्मत आदू इसलिए जब कुरान में ये बाते हैं, ये इस्लामिक सिच्छा है, अल्ला का दिया हुआ तालिम है और इसे पर ही मरकज ठिकी भी है इसे पर ही बला मुठ ठिका हुआ है और यह जितने भी इस्वामिक शंगतन आतन भादी शंगतन तक सब इसी बला है दला मुठोवा है बला मैं बुला भी बला मुठोव refuse दार है इस इसलिए मैं लिव Question कर रहा हूँ मैं दावा के साथ कह रहा हूँ कि आज अगर जानना है तो करुणा से पहरे इस इस्लामी वायरस को जानना पड़ेगा इस इस्लामी वायरस को जाने मिना इन डाक्टरों को भी मुसल्मानों के ठूक लेने पड़ेंगे नर्सों को भी मुसल्मानों के ठूक लेने पड़ेंगे पुलीस वारों को भी लेने पड़ेंगे इसलिए इसलामिक वाइरस को जानो पहले कि इसलाम का ये वाइरस है इस वाइरस को पहले खतम करना पड़ेगा तब ही करोना वाइरस खतम होना संबब होगा कोरोना बाइदे समग करना समग होगा इस दुखत में घड़ी में मैं भारत बासियों से विशेश करके हाथ जोड रहा हूं मिंती कर रहा हूं कि सब एक जुटता दिखा कर जो गैर मुसलिम लोग हैं इन मुसलमानों को तो इसमें सयोग करना ही है इसलिए तो विरोध कर रहे ह भारत का भी विरोध हो रहा है और इस कोरोना का भी विरोध हो रहा है यह बत्तमीज महिलाएं कर रहे है कोरोना तो कॉरान का है जैसे उसके बापने बेजा है कोरोना कॉरान का है कहां आया है कोरोना कॉरान में कोरोना शब्द कहां आया कॉरान में दिखा कोई माई करा है को इसी का nama مकर है और अल्लों आति मुस्लमानों को किने से बंकर करने के लिए कहाँ HOR गैर मुस्लिमों से इसलिए बंदो मैं दावा के साथ यह कहरा हूँ इसी कानाम सत्त मेव जयते है सत्त जये हमेशा होते है होते रहेइगी IS लिए सत्त मेव जयते को लोगों ने अपनाया है हमार यहां नेयर ऐसे लेकर कि मैं बोला ना स्कूल, कोलेज में, मंदिरों में, सब जगा, यहां तक ठाना में भी यह शब्द लिका हुआ मिलेंगा। सथ पर अमल करने के लिए बोला जाता है, सथ को आचरन करने के लिए आचरन पर जाने के लिए बोला जाता है, यह रिशी मुनियों का उगदेश है, रिशी मुनियों ने कहा सथ पर आचरन करो, क्यों? कि तुम्हारा नाम मानव है, लेकि यह मुसल्मान मानव तो नहीं है, यह मान वगर होते तो मुस्लमन क्यों कराते हैं इसलिए मैं असर्डीन अपैसी को भी शिएश करके ये वो ना हूँ किया असर्डीन अपैसी सुनने कान कोलकर कहां है तू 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 कहता है कि हम इस देश के मूल लिबासी हम यहां किराएदार नहीं है तो बेटा अगर तू किरायदार नहीं है तो उस मक्का और मदीना में जाकर के तू अल्लहुमा लबबई क्यों कहता है हाज़ी तेरी वहां क्यों लगती है अगर तू भारत का है तो भारत में कौन इसी जगा है जहां तू जाकर के ये शम्द कहता है जरह वो बता अल्लहुमा लबई कहां कहता है भारत के किसी कौने में तेरी हाज़ी वहां लगती है कहां जहां से ये इसलाम पहला है फिर तू भारत का है ये क्यों कैसा कर सकता है तेरी जुआन जन्म लेते ही तेरे कान में अर्बी में अजन सुनाया गया बाया कान में तक्बीर सुनाई गई और मरने के बाद भी तुझे फरिश्टा करके यही पूछेंगे मर रब का मन नभी का मन दीनों का मर रब का मन नभी का मन दीनों का पूछे क्या बोलना चाहते हैं मर रब का मन नभी का मन दीनों का अर्बी में बोलना जाता है कि हिंदी में बोलता है तू या उर्दू में बोलता है अर्भी में ही बोलता है, तुम्हारा दब कौन है, तुम्हारा नभी कौन है, तुम्हारा दीन क्या है, यही तो बोलेगा अर्भी में पे तू, अर्ण नहीं जानता, तू तो पढ़ा लिखा नहीं है अर्भी, तू तो बैरिष्टर है, बिले से पढ़ करके आया है, तुझे क्या कहना पढ़ेगा, सुन ने मैं बता देता हूं, तु यहीं कहना पढ़ेगा तुझे, ला अधरी, मैं नहीं जानता, मैं नहीं जानता, सुन ध्यान से, इसी का नाम सत्त मयवेजयति है, इसलिए सत्त को अपना, सत्त को आचरव में उतार, सत को जान, सत कहाँ है? सत केवल और केवल है कहीं? वो वेद में है. वेद के सवाब दुन्या में सत कहीं नहीं, किसी के पास नहीं. इसलिए मैं कुरान और पाइडल वालों को पिशेश करके ये निमंतरं दे रहा हूँ. क्या आओ सत किसे पास है? कल तो मेरे पास दिल्ली से फोन आया कि इसाई लोग किस तरीके से गरीमों को इसाई बना रहे हैं मैंने को दो-चार पॉइंट दे लिया उसने कहा कि गुरू जी मैं तो आप से तीन साथ से जुड़ा हूँ और मैं इसाई बन गया था अब तक अगर आपको न सुनता पुता यह मेरे पास सारा ख़दाना है ऐसा इसलाम वाले भी बोलने है इस जुड़ मैं बोला हूँ मैंने जितने ही इसाई और इसलाम वाले जितने मेरे टच में आए हैं अब तक इसलाम को अल्विला कहकर क्रिश्टल्टी को अल्विला कहकर मैं सब को पहलों धरमवीर जी के टच में कर दिया हूँ और धरमवीर जी की तैयारी के बाद दो साल की है सुनो और आलिये समाजियों भी काम सुनो अगर मेरे से इसी तरीके से काम लिया गया होता तो ना मालू मैं कितनों को बना सकता था लेकिन मेरे से काम लिया नहीं गया हाँ लिया गया किस तरीके से लिया केबल प्रचारक के नाम से लिया गया लेकिन जो चीज मेरे पास है वो तुम आरिय समाजों के पास किसी के पास नही है यहां तो सारे वित्थाचारी लोग बैटे हैं प्रफिसर राजिंदर जिग्यासु जैसे जिसको आरिये जगत ने कितना भी दुआन माना कितना क्या माना है लेकिं छूटा है बक्तार है खुद नाम अपना और धर्मीर का नाम डाल दिया, यह दोनों लोग नहीं थे, इससे यह आंदाद रगा लीजे कि यह कितने मी तचाली लोग हैं, कितने मी तवाली लोग हैं, और आरिये समाज के जमा उड़ा ऐसे लोगों के द्वारा है, ऐसे लोग ही इनके साथ हैं, ऐसे आरिये समाज के लोग तो रिशी देरण की गला गोरतने में लगे हैं, जो अपने को बेदाचारी मानते हैं, आलि अलि, कीजिए और घर्टी जरुन बजा देना लोग कहते हैं ऐसी बात इनी शब्रों के साथ मैं अपने वाली को भी राम दे रहा हूं बहुत बहुत धन्वाद